तो यहाँ पे आपको WordPress की एक वेबसाइट है और इसमें आपको पोस्ट के अंदर कैटेगरी दिख रही है। ये देखो अनकैटेगराइज्ड है और जब मैं यहाँ पे ले जाता हूँ तो डिलीट का बटन इनेबल हो रहा है, लेकिन अनकैटेगराइज्ड पे कोई भी डिलीट का बटन नहीं है। तो अगर आपको इस कैटेगरी को डिलीट करनी है तो आपको क्या करना होगा, यहाँ सेटिंग में जाना है और राइटिंग पे क्लिक करना है। जैसे ही आप राइटिंग पे क्लिक करोगे तो ये वाला विंडो ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपसे पूछेगा डिफ़ॉल्ट पोस्ट कैटेगरी, आपको इस पे क्लिक कर देना है और ड्रॉप डाउन में वो कैटेगरी आएगी जो आपने एक एक्स्ट्रा बना रखी हो। तो आप मेक श्योर कि यहाँ पे आप अनकैटेगराइज्ड के अलावा एक दो कैटेगरी और क्रिएट कर लो, ठीक है। और यहाँ पे डिफ़ॉल्ट कैटेगरी में क्या कर देना, अनकैटेगराइज्ड को रिमूव करके दूसरी कैटेगरी सेलेक्ट कर लेना और इसे यहाँ पे सेव कर देना। जैसे ही अब आप सेव कर दोगे तो यहाँ पे ये अनकैटेगराइज्ड के पास अभी डिलीट का बटन नहीं आ रहा है, वो इनेबल हो जाएगा। अब एक बार मैं इसे रिफ्रेश कर देता हूँ। जैसे ही मैंने रिफ्रेश किया ये डिलीट का बटन आ गया। तो I hope कि अब आपको ये समझ में आ गया होगा अनकैटेगरी को जो एक डिफ़ॉल्ट कैटेगरी होती है उसे कैसे रिमूव करना है। Thank you.